दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं Immunodeficiency. दोस्तों जैसे मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताया था, जो immune system होता है उसके तीन टाइप डिसऑर्डर होते हैं। हाइपर सेंसिटिविटी, जब आपका immune system जो नॉर्मल उसका फंक्शन होता है उससे ज़्यादा एक्ट करने जाए, हाइपर एक्टिव हो जाए, उसे हाइपर सेंसिटिविटी कहते हैं। सेकंड आता है आपका Immunodeficiency, जब वो नॉर्मल फंक्शन होता है उससे भी कम काम करना, रिस्पॉन्स देना शुरू कर दे, मतलब बहुत कम रिस्पॉन्स कर रहा है आपके फॉरेन पार्टिकल से या माइक्रोब से, उस कंडीशन को बोलते हैं Immunodeficiency. और तीसरा होता है जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, ऑटो इम्यूनिटी, मतलब आपका जो सेल्फ ऑर्गन है, सेल्फ सिस्टम है, उसके अगेंस्ट ही हमारा immune system बॉडी के खिलाफ काम करने लगता है, तो वो आता है ऑटो इम्यूनिटी। तो Immunodeficiency में हमें क्या पता होना चाहिए दोस्त, Immunodeficiency में हमें पता होना चाहिए कि ये दो टाइप का हो सकता है। एक आपका प्राइमरी जो शुरू से आपका जेनेटिक उसी कोज होते हैं, जो at at the time of birth आपको मिलते हैं, और कुछ होते हैं जो एक्वायर्ड होते हैं, हमने ड्यूरिंग लाइफ उसको एक्वायर करते हैं, उनको बोलते हैं secondary Immunodeficiency. तो पहले हम समझ लेते हैं दोस्तों प्राइमरी को, फिर हम समझेंगे secondary को। तो प्राइमरी के अंदर दोस्त जो जेनेटिक कोज होता है वो मैंने बताया आपको। इसके अलावा देखिए जो आपका immune system का पार्ट होता है वो दो टाइप का होता है, एक आपका सेल मीडिएटेड, एक आपका ह्यूमोरल। तो सेल मीडिएटेड कौन करता है आपका लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट में कौन सी आपका टी लिम्फोसाइट। तो टी लिम्फोसाइट यदि आपकी प्रॉब्लम होती है तो वो आ जाएगा, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो कैटेगरी आ जाएगी टी सेल डेफिशिएंसी। सेकंड था ह्यूमोरल इम्यूनिटी, उसको कौन कंट्रोल कर रही थी, बी सेल। बी सेल में प्रॉब्लम आती है तो वो कौन सी कैटेगरी में आ जाएगा, बी सेल डेफिशिएंसी। इसके अलावा जो आपका कॉम्प्लीमेंट सिस्टम था इनेट इम्यूनिटी के अंदर हमने पढ़ा था, अलग से वीडियो में डिस्कस किया था कॉम्प्लीमेंट सिस्टम, यदि उसके अंदर प्रॉब्लम आती है, मतलब इनेट इम्यूनिटी का प्रॉब्लम है, तो वो थर्ड सेकंड कंडीशन में आ जाएगा कॉम्प्लीमेंट सिस्टम डिसऑर्डर, जिसका एक क्लासिकल एग्जांपल है SCID. ठीक है, SCID आपका एक क्लासिकल एग्जांपल है कॉम्प्लीमेंट सिस्टम डिसऑर्डर का। इसके अलावा immune system में क्या होता है, आपका जो फैगोसाइटोसिस होता है वो कौन करता है, जो फैगोसाइटिक सेल होती हैं वो करती हैं। यदि उनको प्रॉब्लम आती है तो फैगोसाइटिक सिस्टम डिफेक्ट। और लास्ट आपका जो कॉम्प्लेक्स होते हैं एमएचसी कॉम्प्लेक्स, वो क्या करते हैं, वो आपका एंटीजन रिप्रेजेंट करते हैं M H C one, M H C two, जिससे आपका फर्दर जो immune system को एक्टिवेशन होता है। यदि उनके अंदर प्रॉब्लम हो जाएगी तो एमएचसी डेफिशिएंसी डिसऑर्डर आ जाएंगे। तो ये इसके क्लासिफिकेशन की बात की, हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं। तो नंबर वन जो बी सेल डेफिशिएंसी के डिसऑर्डर हैं उसके अंदर क्या क्या आता है, आपका एक्स लिंक्ड एगामा ग्लोबुलिनीमिया। तो ये एक जो आपका जेनेटिक डिजीज़ है, आई जी ए और आई जी ई सब क्लास जो आपके सब क्लास स्विचिंग होती है उसके अंदर आप डिफरेंट टाइप ऑफ एंटीबॉडी बनती हैं। यदि उनके अंदर ये प्रॉब्लम हो जाए तो एक कंडीशन आती है I G I G G सब क्लास डेफिशिएंसी। इसके अलावा जो आपका Immunodeficiency है ना, वो क्या होता है, या नॉर्मली आईजीएम फर्स्ट एंटीबॉडी होती है, उसके बाद वो क्लास स्विच कर जाती है और बाकी एंटीबॉडी बनती हैं। लेकिन यदि उस कन्वर्जन में प्रॉब्लम हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, immunodeficiency with increase IgM. IgM तो बढ़ा होगा लेकिन बाकी एंटीबॉडी आपकी बॉडी के अंदर बहुत कम मिलेंगी। उसके अलावा उसके बाद ट्रांजिएंट हाइपोगामा ग्लोबिनीमिया ऑफ इन्फेंसी, ये भी एक डिजीज़ होती है। इसके अंदर क्या होता है, हाइपो गामा ग्लोबिन में क्या होता है, जो एंटीबॉडी होती है उनको बोलते हैं गामा ग्लोबिन, तो उनका अमाउंट कम हो जाता है ट्रांजिएंट एक कुछ टाइम के लिए इन्फेंसी के अंदर, ठीक है। तो ये कंडीशन आती है बी सेल के अंदर ही। इसके अलावा जो कॉमन वेरिएबल Immunodeficiency है वो भी आपका बी सेल की डिजीज़ है। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम की हम डिस्कस किया ही था, स्किड है, वो एक कॉमन क्लासिकल एग्जाम्पल है कॉम्प्लीमेंट सिस्टम डिसऑर्डर का। इसके अलावा जो फैगोसाइटिक सिस्टम है दोस्त, उसके अंदर दो टाइप की होती हैं। एक आपको फैगोसाइटोसिस में देखिए न्यूट्रोफिल होता है, वो हेल्प करता है फैगोसाइटोसिस में, तो उसमें साइक्लिक न्यूट्रोपिनिया हो सकता है। और एक आपका क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज़ है, वो भी आपका फैगोसाइटोसिस साइटिक सिस्टम डिफेक्ट के अंदर आता है। एमएचसी कॉम्प्लेक्स के अंदर एंटीजन रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा, उस कंडीशन को बोलते हैं bare leukocyte syndrome. Leukocyte bare मतलब आपके खाली हैं, आप नॉर्मली एंटीजन रिप्रेजेंट करते हैं एमएचसी कॉम्प्लेक्स के ऊपर, लेकिन यहाँ पर खाली है तो मतलब इसको बोल दिया हमने बेयर ल्यूकोसाइट सिंड्रोम। इसके अलावा दोस्त लास्ट आता है हमारा टी सेल डेफिशिएंसी। इसके अंदर आपका टी सेल के अंदर प्रॉब्लम आती है, तो पहला एग्जांपल डिजोर सिंड्रोम, आपका एटेक्सिया टेलेंजेक्टेसिया और आपका विस्को विस्कोट एल्ड्री सिंड्रोम। ये तीनों सिंड्रोम हैं, ये क्लासिकल आपके मेडिसिन या सर्जरी के अंदर आप डिटेल डिटेल में पढ़ते हो। ये आते हैं तीनों डिसऑर्डर टी सेल डेफिशिएंसी के अंदर। तो हमने देखा आपका इसके एग्जाम्पल। उसके बाद हम देखते हैं प्राइमरी Immunodeficiency की बात की थी हमने जेनेटिक के, तो secondary है Immunodeficiency, वो एक्वायर्ड होते हैं। वो क्या हो सकता है दोस्त, वो किसी वजह से हो सकता है, जो वायरल इन्फेक्शन है, कुछ कुछ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, कुछ तो आपका ऑटोइम्यून कंडीशन है ना, उसकी वजह से क्या होगा कि आपके एक्वायर्ड ड्यूरिंग लाइफ ये डिसऑर्डर होते हैं और इनको बोलते हैं secondary Immunodeficiency. और ये एक्यूट भी हो सकते हैं, क्रोनिक भी हो सकते हैं, ठीक है। secondary में आपको ज़्यादा नहीं पता करना है। तो हम बात की इसके क्लासिफिकेशन डिसऑर्डर, ट्रीटमेंट क्या करेंगे दोस्त, ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं थेरेपी। immune system आपका कम है तो हम इसको रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। रिप्लेसमेंट कैसे करेंगे, या स्टेम सेल दे दें या जीन ही दूसरा उसके अंदर हम रिकम्बिनेंट जीन ट्रांसफ़र करें। सपोर्टिव मतलब आपका कुछ क्लासिकल जो उसके किसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है उसको ही हम डायरेक्ट सपोर्टिव मेजरमेंट कर सकते हैं। तो दोस्त ये हमने बात की आपका Immunodeficiency की। इससे पहले ऑटो इम्यूनिटी, हाइपर सेंसिटिविटी को डिस्कस कर चुके हैं। तो यदि आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर जो ऑटो जो immunology सीरीज़ है या प्ले लिस्ट है, आई बटन के अंदर डाल दूंगा मैं, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। तो होप कि इससे आपको अच्छा खासा आइडिया लग गया होगा। यदि ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कीजिएगा जिससे आने वाली वीडियो पता, आपको पता चल जाए। और वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, और वीडियो ज़्यादा ही पसंद आ गया आ गया तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक बाय।